तो आज मैं पेश कर रहा हूँ एक नया anime Beyond the Boundary या फिर Kyoukai no Kanata. इसके बारह एपिसोड्स हैं और इसे क्योटो एनिमेशन ने प्रोड्यूस किया है। अब क्वालिटी पर तो कोई सवाल नहीं उठता है, मगर क्या इसकी स्टोरी इतनी इंप्रेसिव है कि देखकर दिल खुश हो जाए? ये जानने के लिए आपको पहला एपिसोड तो पूरा देखना पड़ेगा। तो आप वक्त बर्बाद नहीं करते हैं और सीधा शुरू करते हैं। खुद अपनी जान लेना एक काफ़ी बड़ी बात होती है, इसीलिए हमारे प्रोटैगनिस्ट को यकीन है कि वो बिना ऐसी कोई हरकत करे ही ज़िंदगी बिता लेगा। रास्ते में जाते वक्त Akihito छत पर एक लड़की को देखता है। हवा में बह रहे उसके ब्लू रिबन से पता चलता है कि वो फर्स्ट ईयर में है। अब यहाँ पर दो चीज़ें हो सकती हैं। पहला, हमारा प्रोटैगनिस्ट कहानी में हिस्सा लेकर उसे आगे बढ़ाएगा, या दूसरा, जो जैसा चल रहा है उसे वैसा छोड़कर कहानी अपने आप आगे बढ़ेगी। Akihito क्लियरली दूसरे कैटेगरी में बिलोंग करता है, मगर किसी अजीब ख्याल की वजह से उसने पहले रास्ते को चुना। छत पे आकर हाँफते हुए Akihito उस लड़की पर चिल्लाने लगता है, मगर हमें कुछ सुनाई नहीं देता है सिवाय एक वाक्य के, चश्मे में तुम्हारी तरह इतनी सुंदर दिखने वाली लड़की ऐसे ही नहीं मर सकती। और इसके बाद Akihito ने अपनी पूरी जान लगाकर कहा, मैं बस इतना कहना चाहता हूँ कि मुझे चश्मे बहुत पसंद हैं। इतना होने के बाद वो लड़की कहती है, कितना घिनौना है, और एक लंबी छलांग मारकर खूबसूरती से एक लाल तलवार लिए Akihito के सामने आ जाती है। दूसरे ही पल वो तलवार Akihito के सीने में होती है। दोनों झुक जाते हैं और लड़खड़ाती आवाज़ में वो कहती है, तु, तु, तुम मेरे सामने कुछ नहीं हो। दर्द में डूबा हुआ Akihito कहता है, क्या तुम इस नुकीली चीज़ का कुछ कर सकती हो? ये बहुत दुख रहा है, प्लीज़। ये सुनकर वो लड़की समझ नहीं पाती है कि वो आखिर क्या है और Akihito भी समझ नहीं पाता है कि वो ऐसा क्यों कर रही है। इसी तरह से Akihito Kanbara की मुलाकात हुई Mirai Kuriyama से, और अगर इनकी कहानी बस इतनी ही होती तो शायद ये हमें सुनने को ही नहीं मिलती। अब हम आ जाते हैं लिटरेचर क्लब में। यहाँ पर Akihito एक दूसरी लड़की के साथ बैठकर डिस्कस कर रहा है कि पब्लिश की गई सारी मैगजीन्स में कौन-कौन सी अच्छी कहानियाँ हैं। उन दोनों को अलग-अलग तरह की स्टोरीज़ पसंद आती हैं, जिस वजह से वो झगड़ने लगते हैं। अब गुस्सा होकर Mitsuki कहती है, अगर तुम सीनियर से जाकर एंथोलॉजी पब्लिश करने के बारे में नहीं पूछते तो आज हम इस कमरे में पुरानी मैगजीन्स के साथ नहीं होते। तुम्हें इतना तो पता होना ही चाहिए था कि सारा काम हमें ही करना पड़ेगा। अब Akihito हार मान लेता है और उसे शांति से स्टोरीज चुनने को कहता है। इतने में बाहर से कुछ आवाज़ आने लगती है तो Mitsuki अंदाज़ा लगा लेती है कि वहाँ पर ज़रूर Mirai Kuriyama होगी। अब Akihito बाहर चला आता है और Mirai को देखकर भी उसे अनदेखा करते हुए आगे चलता है। Mirai उसका पीछा करती है और जैसे ही वो रुकता है, Mirai कपबोर्ड में छुपने की कोशिश में बुरी तरह से नाकामयाब होती है। ज़मीन पर गिरी Mirai से वो पूछता है कि वो यहाँ क्या कर रही है, मगर वो Akihito को इग्नोर करने लगती है जैसे कि कुछ हुआ ही ना हो। मिराई उसे काफ़ी वक्त से स्टॉक करती आ रही है, इसीलिए Akihito परेशान होकर उसे ये सब बंद करने को कहता है। मिराई कुछ नहीं जानने का नाटक करती है तो गुस्से में आकर Akihito कहता है, क्या तुम्हें अंदाज़ा भी है कि पिछले एक हफ्ते में तुमने मुझे कितनी बार मारा है? मिराई अपनी क्यूरियोसिटी मिटाने के लिए ये सब कर रही है क्योंकि उसने आज तक किसी को भी इतनी बार जानलेवा हमले झेलने के बाद खड़ा होते हुए नहीं देखा था जिस पर एक योमू का वश हो। अब गुस्सा होकर Akihito कहता है, मैं तुम्हें कितनी बार बोल चुका हूँ कि मेरे ऊपर किसी योमू का वश नहीं है, मैं एक हाफ योमू हूँ। मगर मिराई इसके बाद भी नहीं रुकने वाली। वो एक पूरा योमू हो या आधा, उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जब तक मिराई एक स्पिरिट वर्ल्ड वॉरियर है तब तक वो Akihito के पीछे लगी रहेगी। और अब एक धमाके के साथ मिराई वहाँ से चली जाती है। Akihito क्लब रूम में वापस आता है। उसके आते ही मित्सुकी एक खतरनाक बात कहती है, Akihito तुम भी कहाँ अपना वक्त बर्बाद कर रहे हो, ऐसे ही करते रहोगे तो ग्रेजुएशन का दिन कभी नहीं देख पाओगे जहाँ पर मैं तुम्हें अपने दिल की फीलिंग्स बताऊंगी। Akihito को काफ़ी बड़ा झटका लगता है क्योंकि उसने मित्सुकी की ज़बान से इतनी घटिया बात कभी नहीं सुनी थी। Akihito कहता है, अगर तुम मेरा मजाक उड़ाना बंद नहीं करोगी तो अंजाम काफ़ी बुरा होगा। मुंह से लॉलीपॉप निकालकर मित्सुकी कहती है, ये तो मेरा डेली रूटीन है, इसे थोड़ी ना बंद कर सकती हूँ। और हाँ, तुम मिराई को रोकते क्यों हो, उसे तुम्हें मारने दो ना। Akihito नाराज़ होकर जवाब देता है, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, अमर होने का ये मतलब नहीं है कि मुझे दर्द नहीं होता। बार बार अपने ऑर्गन्स को इधर उधर होते हुए महसूस करना कितना भयानक होता है तुम्हें पता भी है। Akihito कुछ समझ नहीं पाता है कि मिराई ऐसा क्यों कर रही है, मगर थोड़ा सा ध्यान लगाने पर उसे असल बात समझ आती है कि ये प्यार है। Akihito समझ जाता है कि खूबसूरत चश्मे वाली लड़की को प्यार करने का उसका सपना पूरा होने वाला है। अब उसे वापस रियलिटी में खींचकर मित्सुकी उसे मिराई कुरियामा से थोड़ी दूरी बनाए रखने को कहती है। वो कहती है, मेरी फैमिली, अच्छे से कहूँ तो नासे फैमिली इस एरिया की रखवाली करती है, इसीलिए मेरी सलाह को इग्नोर करके तुम काफ़ी बड़ी गलती करोगे। अब शाम हो जाती है और क्लब रूम को लॉक करके Akihito निकल रहा होता है तो मिराई बाहर खड़ी होती है। किसी को पता ना चले इसीलिए मिराई ने यहाँ पर एक बैरियर भी सेट किया है। Akihito इन सब से बोर हो चुका है मगर ये समझ नहीं पाया है कि मिराई अपने खून को कैसे मैनिपुलेट कर सकती है। मिराई से पता चलता है कि ये उसके क्लैन की खासियत है और इसी डेंजरस पावर की वजह से उसके पूरे क्लैन को तबाह कर दिया गया, सिर्फ उसे छोड़कर। मिराई अपना ब्लेड निकालती है और Akihito का सामना करने को तैयार हो जाती है। ये सब देखकर सीधा साधा Akihito भोली सी मिराई को अपने बातों के जाल में फंसाकर भाग निकलता है। अब मिराई गिरते पड़ते उसके पीछे लग जाती है और सीढ़ियों पर Akihito के दो टुकड़े करने से बस थोड़ा सा चूक जाती है। Akihito हॉल की खिड़की से निकल जाता है और बाहर भागते वक्त ऊपर से मिराई टपक पड़ती है।
Akihito उसे चकमा देने के लिए अपना बैग फेंक देता है, जिसके दो टुकड़े हो जाते हैं, मगर मिराई का बैलेंस बिगड़ जाता है। अब मिराई के सामने एक पानी की बाल्टी आ जाती है और वो उसके भी दो टुकड़े कर देती है, मगर इस मौके का फ़ायदा उठाकर Akihito बच निकलता है और पीछा करने की कोशिश में मिराई का पैर फंस जाता है। अब मिराई एक खाली क्लासरूम में उसे ढूंढने चली आती है। वो बहुत सावधानी के साथ रूम चेक करने लगती है तो टेलीफोन की आवाज़ उसे चौंका देती है और इतने में मौके का फ़ायदा उठाकर Akihito उस पर कबर्ड गिरा देता है। मगर मिराई एक हॉरर मूवी के विलन की तरह कबर्ड चीरते हुए निकलती है और यहीं पर ये चूहे बिल्ली का खेल ख़त्म होता है क्योंकि मिराई का पेट आवाज़ करने लगता है। अचानक खिड़की में आकर कुछ टकराता है। देखते ही देखते खिड़की टूट जाती है और उनके सामने एक योमू खड़ा होता है। वो दोनों घबराने लगते हैं तो बाहर से एक औरत आकर एक ही लात से उस योमू को बाहर निकाल देती है। दूसरों को ये योमू दिखाई नहीं देता है और उसके पीछे जाने से पहले वो औरत Akihito को क्लीनर्स को बुलाने को कहती है। ये औरत थी शिजुकु निनोमिया उर्फ नीनो और ये इस एरिया की एक फेमस स्पिरिट वर्ल्ड वॉरियर है। यहाँ पर Akihito नोटिस करता है कि मिराई के हाथ कांप रहे हैं। रेस्टोरेंट में हमें पता चलता है कि मिराई ने आज तक एक भी योमू को मारने की कोशिश नहीं की है, इस डर से कि उसे भी बाकियों की तरह अपनी पावर्स की वजह से मार दिया जाएगा। इस बात से Akihito ये समझ जाता है कि अब तक मिराई उसके साथ सिर्फ कॉम्बैट प्रैक्टिस कर रही थी। Akihito नाराज़ हो जाता है तो एक शर्त पर मिराई आज उस पर हमला नहीं करने को राज़ी होती है। वो शर्त है डिनर के पैसे देना। बेबस होकर Akihito मान जाता है और ये सीन ख़त्म होता है। दूसरी तरफ शिजुको उस योमू को ख़त्म कर देती है और उसे एक क्रिस्टल मिल जाता है। डिनर ख़त्म करके घर जाते वक्त Akihito Mirai को सलाह देता है कि उसे अब दूसरे योमू पर हमला करना शुरू करना चाहिए, क्योंकि एक अमर इंसान पर वक्त ज़ाया करने से ये बेहतर होगा। उन दोनों के रास्ते अलग हो जाते हैं, मगर घर आकर भी Akihito को मिराई का बिहेवियर अजीब लगता है और उसकी चिंता होने लगती है। अगले दिन स्कूल कैफेटेरिया में Akihito की मुलाकात होती है मित्सुकी से, जो गलती से भी कभी कैफेटेरिया नहीं आती है। मुलाकात होते ही उन दोनों की बकवास शुरू हो जाती है और कुछ वक्त के बाद मित्सुकी उसे पास बुलाकर मिराई कुरियामा से दूर रहने की सलाह देती है, क्योंकि नासे फैमिली मिराई पर नज़र रख रही है। Akihito इसके पीछे का कारण पूछता है, मगर उसे कोई ठोस जवाब नहीं मिलता है। मित्सुकी जानती है कि मना करने के बावजूद Akihito जाकर मिराई से मिलेगा और चाहे जो हो जाए वो नहीं मरेगा। फिर भी अगर वो मर सकता तो उसके साथ बहुत कुछ बुरा होता। स्कूल ख़त्म होने के बाद हमेशा की तरह आज भी मिराई क्लब रूम के सामने Akihito के लिए रुकी है, मगर आज मिराई का चेहरा थोड़ा उतरा हुआ है और Akihito के कहने पर वो आज झमेला नहीं करती है। बाहर कुछ स्नैक्स खरीदने के बाद पेमेंट के वक्त मिराई के पर्स से अचानक पैसे गायब हो जाते हैं। वो घबराने लगती है तो फिर से Akihito उसकी मदद करता है। वो दोनों पार्क में बैठकर बात करने लगते हैं और Akihito Mirai को इनडायरेक्टली बताने की कोशिश करता है कि उसके साथ कुछ अनहोनी हो सकती है।
मगर मिराई दूसरे झंझट की वजह से ज़्यादा परेशान है। वो Akihito को दिखाती है कि उसके ब्लॉग पर लोगों का रिस्पॉन्स काफ़ी बुरा आ रहा है, इसी वजह से मिराई को पैसों की कमी भी हो रही है। मिराई अपने अपार्टमेंट में जाने की जगह पर यहाँ रुककर खाने लगती है तो Akihito को शक हो जाता है कि उसके साथ कुछ तो गड़बड़ है। मिराई के मुंह से गलती से निकल जाता है कि उसके नए अपार्टमेंट में अनफॉर्चुनेटली एक योमू रहता है। अब Akihito को बात समझ आती है और वो मिराई से कहता है, चलो तुम्हारे अपार्टमेंट चलते हैं, उस योमू को मारने में मैं तुम्हारी मदद करूँगा और अगर तुम सक्सेसफुल होती हो तो बदले में कुछ पैसे भी मिलेंगे और तुम्हारा एक्सपीरियंस भी बढ़ेगा। मगर मिराई उसके साथ हुई कोई पुरानी घटना को लेकर घबरा जाती है और उस योमू को मारने की बात से डरने लगती है। अगर मिराई एक स्पिरिट वर्ल्ड वॉरियर के काम को छोड़ सकती तो वो कब का ऐसा कर चुकी होती। Akihito मुस्कुरा कर कहता है, मैं भी तुम्हारी तरह हूँ। अपार्टमेंट में आकर लाइट्स ऑन करते ही अचानक से बत्तियाँ ऑन ऑफ होने लगती हैं और अपने आप टैप से पानी निकलने लगता है। मिराई अपना ब्लेड निकालकर तैयार रहती है। Akihito के इशारा करते ही वो परछाई जैसे दिखने वाले योमू पर हमला करती है, मगर वो मिस कर जाती है। फ्लोर से वो योमू लंबे लंबे कपड़ों का यूज़ करके मिराई पर हमला करता है तो वो उन्हें चीर कर रख देती है। छोटे छोटे कट्स में हम दो अनजान लोगों को देखते हैं और दूसरी तरफ मिराई पहली बार उस योमू के असली रूप को देखती है जो एक मम्मी की तरह दिखता है। पहला एपिसोड यहाँ पर ख़त्म होता है और आज तो आपको कमेंट्स में बताना पड़ेगा कि इस सीरीज़ की शुरुआत कैसी लगी। एपिसोड अगर अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर करना। मैं मिलता हूँ अगले एपिसोड के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।